दे सलामी इस तिरंगे को जिससे तेरी शान है सर उचा रखना हमेशा इसका जब तक दिल में जान है आप सभी को गंटंत्र दिवस की धेरो शुब कामना है मैरा धबकुत्रा स्वागत करती हूँ आपका जी मीडिया में इस साल गंटंत्र दिवस बेहत खास है क्योंकि करतव या पत पर जब परेट देखने लोग जाते हैं तो सामने उन्हें वी आईपी गैस दिखते हैं लेकिन इस साल दिखेगा कुछ अलग ये वो मुहीम है जिसके सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि दुनिया भर में काफी जादा चर्चा हो रही है और सब इस मुहीम से बेहत खुश भी है तो चलिए बताते हैं आपको आखिर कर ये है क्या इस बार रिपब्लिक दे परेट प सुरक्षित रहें वो टाइम से घर पहुचे या सुरक्षित अपने घर पहुचे तो चलिए बात करते हैं इन्हीं लोगों से और आप तक पहुचाते हैं कि वह कैसा महसूस कर रहे हैं इस मुहीम के बारे में और उनका क्या कुछ संदेश है इस बार गंचंत्र दिवस पर जो है वी आईपी कल्चर पूरी तहर से खतम हो चुका है आपको कैसा लग रहा है कि इस बार वी आईपी गेस्ट की जगह आप जैसे जो लोग है जो आम आदमी है रिक्षा वाले सबजी वाले वो बैठेंगे आपको कैसा लग रहा है हम लोग बहुत अच्छे हैं को से बड़े लोग जो थे वो बड़े ही थे अभी तक ओटो वालों को और छोटे नॉर्माल लोग कभी नहीं समझा गया यह बहुत खुशी की बात है जो भी आईपी कल्चर खतम किया गया यह होना भी चीए सभी के साथ सब एक समान होने चीए एकता इसे ही कहते हैं हमी तो बह एकता के लिए पहचाना जाता है और आज हर भारती यह खुशी महसूस कर रहा है क्योंकि यहां पर सभी लोगों के मन में यह विश्वास है कि अब कुछ वियाईपी कल्चर नहीं बलकि सभी एक समान है तो चलिए अभी और लोगों से बात करते हैं और जानते हैं कि वियाईपी कल्चर खतम किया गया है उसको लेकर वो कैसा महसूस कर रहे हैं और उनका क्या कुछ संदेश है आपके लिए आप इस साल गंद तंत्र दिवस किस तरीके से मनाएंगे बहुत खुशी से मनाएंगे और गर पर तरंगा लगाएंगे ओटों में लगाएंगे गाल घर पे लगाएंगे तरंगा ओटों में और फैमिली हो गुमाने के लिए लेकर जाएंगे 26 जनवरी जो भी परेड वहां पर होती है जो हम जाएंगे दिली में इंडिया गेट हमारे दर्शकों को क्या कुछ संदेश देना चाहेंगे आप रीपब्लिक डेकल को लेकर हम तो आत्रम